कि है दोस्तों आज मैं आपको बताने वादा हूँ एनस्पी का फॉर्म आप लोग जो आनलाइन कैसे फर सकते हैं और किस तरह साथ के एकॉन में बालेंस आएगा इस वीडियो में और कब तक डेट है वह भी बताऊंगा और कब से स्टार्ट हो रहा है तो अगर आप मेंने चैनल पर नए हैं तो आप मेंने चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सभी अपडेट जो है न्यू न्यू अपडेट आपको स्कुलेशिप का डेर इ आफली बर सकते हैं एलेवन टुवन पार्ट वन पार्ट टून किसी भी कोडस कोई भी कोड्स कर रहे हैं तो वह सारे जहेंने स्कूलरसीप पडल हो तो इसको जो है आप किसे फिल करेंगे सबसे पहरे आपको Google या क्रॉम को अपन करना इसमें आपको सच करना न्स्प पिन एक चाहते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं लॉगिन का ओप्षन है और एक नियू रजिस्टरिशन और इस पार भरना चाहते हैं तो यहां पर आप पहले से क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको कुछ पेज इस तरह ओपन हो जाएगा इसके बाद यहां पर आपको जो है यहां पर बता गिया है सकते हैं इसके बाद यहां देख सकते हैं इमेल आइडी लगेगा नेम आप स्टुडें स्कुलर्शिप कर्टिग्री सब के बारें बता आगा पर लें पर निक बाद यहां पर तीन को एगरी के लिए दिया वा जहां देख सकते हैं पर आपको सबसे पहले करना है क्लिक तो फर्स्ट चैन्ट और थर्ड तिनों पर क्लिक करने के बाद निशे आएंगे यहां पर कंट्टिन्यू का जो पेज है यह घ्रीन हो जाएगा तो इस पर आपको कर देना क्लिक जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का पेज उपर जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हैं state of domestic यहां पर आप अपना जो है state जोज़ करें किस state में आते हैं उसके बाद यहां पर scholarship जोज़ करेंगे कौन सा भरना चाहते हैं प्री मेट्रीक 90 के लिए प्री मेट्रीक और पोस्ट मेट्रीक जो हो गया ग्रेज़ बैसन के लिए और 11 ट्रेइं चो पर यहां प्री मेट्रीक आप पर शिर्प यहां पर अपना नाम फिल करेंगे फिल करने के बाद यहाँ पर कौन साइज स्क्रीम है स्कॉलर्षिप स्क्रीम पर क्लिक नीचे आएंगे स्कॉलर्षिप स्क्रीम है तो स्कॉलर्षिप पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आप अपना डेट और बर्थ फिल करेंगे यहां पर आप जन्रल फिल करेंगे mail waiver यहां पर आप अपना mobile नमर जो आपके पास हो IOF करना है यहां पर email id फिल करना है उसके लीचा आएंगे यहां पर आपका बैंक का IFSC Code fill कोड फिल करना है यहां पर बैंक काarta infrac ст confirm एक बार और पिर यहां पर account number नमर फिलकर ना यहां पर भी venture देना चाहते हैं तो यह तीनों अगर करेंगे उसके बाद यहां पर यह करेंगे यहां पर एक इंद्रेफ्टर नेगे- Woo , ज Şu में नहीं है क्ने लिए करेंगे यहांट एक उप्से बाद है यहां फुर्लीड को फटन के लेकिपोहन पर देचल को फर टो थो उसके बाद में आगे बाद है उपर सब कुछ फिल करने के बाद आप नीचे आएंगे यहां पर देखिए अधार काट नमर डाल देए उसके बाद यहां पर आई अगरी पे सभी तीन टीक मिलेगा इसको क्लिक कर देना उसके बाद यहां पर रेट कलर का रजिस्टर पर यहां इसके बाद आपका इस तरह से हो जाएगा आपका देख सकते हैं इसके बाद यहां पर आपका अप्लीकेशन नमर आ गिया है और इसका स्कुछ इंसट पर लेके राक्स लीजिए उसके बाद यहाँ पर continue पर click करना है जैसे continue पर click करेंगे उसके बाद आप नीचे आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं login नमर पर आपको करना है click तो अगर आप password save करके रखें तो इस पर आपको करना इसके बाद यहाँ पर आपको capture code पहले फिल कर लेना सब कुछ फिल करने के बाद आपको यहाँ पर simply login के बटन पर करना है click जैसे ही करेंगे यह जो आपका login हो जाएगा अगर पासफ़र यह सेफ करना है अगर नहीं तो कोई बात नहीं उसके बाद यहाँ पर आपके mobile पर जो टियवते बाद इसके बाद यहाँ पर कंपर्णों टिपी यह वाला है होसकता है इसके जिए फिर करेंगे यह करके मिया उसकाती हम अपना पासवर्ट को फिल करेंगे तो यहाँ पर इस்पेशिल पासपोर्ट लेना आपको special character का मतलब हो गया पहला अक्षर जो आपको कोई भी capital लेना है कोई भी अक्षर ले सकते हैं पहला एक्षर capital में चाहिए उसके बाद जो आप आप स्मॉल में कोई भी डिजिट लिख सकते हैं नाम भी लिख सकते हैं उसके बाद एड़ डेरेट लगा दें या हैच लगा दें कुछ भी स्पेसल करेक्टर लगा के 1237864 कुछ भी आप डाल सेते मौईल नमर आपको जो भी हो दोनों में फिल कर देंगे कि दोनों में लेने हैं यहाँ पर somm Nic0 कर देंगे समीर क्लिक करेंगे देखिया आ गया है आपज्वर्ट अपडेट भी कर सकते हैं नही तुख φारिक ला जायगा उसके अहां परआप्स्न है już हो कर पहला Home Page उसके Second Application form यहाँ पर आप इस तरह से Logging करें इस्टेटस चेक कर सकते हैं कहां तक आपका गया उसके Print Your Application form उसके बाद जो है नीचे में आप चेंज इसका Password भी Change कर सकते हैं कभी भी उसके बाद यहाँ पर वेड्रो अप्लिकेशन जो है आप यहाँ पर निगा सकते हैं लॉग आउट भी कर सकते हैं तो उसके आगे आपको यहां पर सबसे पहले जो है अप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना तो अप्लीकेशन फॉर्म पर हमको क्लिक करना है उसके बाद आप नीचे आएंगे इस तरह सब को को फिल करना बता अप्लिकेशन फर्म पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना तो यहां पर आप जनरल इन्फोर्मेशन को फिल करना तो सबसे पहले यहां जो आप अपना इस्टेट चोज करेंगे उसके बाद यहां पर आप स्कॉलर्शिप का करेंगे कौन से स्कॉलर्शि अगर नहीं है तो नो लिखेंगे उसके बाद फिर नीची आएंगे यहां पर रिलेजन्स चुनेंगे आपना काश चुनेंगे क्या हिंदो मुस्लीम जो भी हो वह आप यहां पर फिल करेंगे उसके बाद यहां पर फिल करने के बाद यहां पर कॉम्मुनिटी या केटेगरी प्रण यहां पर आपको नीची आना है तो यहां पर यहां पर यहां इन सगस्कर लेंगे उसके बाद फिर नीची आएँगे यहां पर आप अपना College या इंवर्सिटी सेर्च करेंगे इसको सर्च करने के लिए आपको सबसे पहले यहां पास लेको और इंस्टिट करना है उसके बाद यहां पर इसकूल बता रहिए पहले उपर वहल फिल लेजिए कि इसके बाद नीचे बता देखे सब्जार करने के बाद आपको छोजिया ऑर सब्सक्राइब गया है तो यहां पर इस तरह पेज लिस्ट पर आपको क्लिक कर देना जैसे क्लिक करेंगे नीची आएंगे तो यहां पर पूरा जो स्कूल आप अपना जो इनवर्सिटी है वह पुरा लिश्ट आजाएगा आप देख सकते हैं एक दो तिन जहां भी हो एक सब्सक्राइब तो आप जहां पर हो आप देखके आप अपना चुछ कर लिए जो भी इनवर्सिटी है या विद्याला है आप जो भी दालना चाहते हैं उससे कर सकते हैं उसके बाद जो है पहले देख लेते हैं कौन सा है तो अब बाद जो आप यहां पर अपना और कॉलेज कानम स्लेक्ट करने के बाद नीचे आएंगे तो नीचे पहर आप पुणा एप इस सारह कर वा आपने इर्मिशन करवाया वह उसके बाद यहां पर आप अपना रोल नमर जो होगा तो वह रोल नमर फिल करें या कोई भी सेक्षन ऐघ करना २यां पर जो है एक लाइड क typically हो प्रॉड करना यहां पर लाइड क्लास स्टार्ट देट करना है उसके बाद रॉड्स किफिकट पर एक मिनिट यहां पर आपको सबसे पहले क्लास इस्टार्ट डेट फिल करना है उसके बाद यहां पर प्रेवियू इंवर्सेटी का नाम डालना है यहां प्रेवियू कौर्स कौन सा कौर्स करने वह डालना है पहले वाला उसके बाद यहां पर प्रेवियू बिछले साल जो पा और 10th में roll number कितना था उसके बाद यहाँ पर 10th का roll number confirm 10 का roll number किस board से pass किये वो fill करना है उसके बाद नीचे जो है आप अपना passing year fill करेंगे 10th का उसके बाद 10th का percent कितना आया था वो fill करेंगे उसके बाद फिर नीचे आएंगे 12 के बारे में 12 का यहाँ confirm करेंगे उसके बाद मेंगे थागर स have a black उसके बाद निचे मेंगे तर आप देख सकते हैं competition अगर दीत तो यहां पर inगे फीर यहां पर इसको फिल sihयं नहीं करना थे जैंगे आप और फ़ं में देखिए और फंट में क्या अफसान में इस या Biz नो चुजक करें यहां गारजर नेम है अगर डिस अगर है जो भी हो तो अगर डाल सकते हैं नहीं तो नो उसके रद यहां पर आपको अगर है तो परसेंट डाल सकते हैं तो उसको कुछ फिल नहीं करना है यहां मेरे स्टेटर्स बताना है साधी सुदा या नहीं यहां पर फिल करना उसके रद यहां करना है वहां पर करना यहाँ पर is the फिल करने के बाद ये आपको और आल आपसट में स्कॉलर्षी सब्सक्राइब कर देना की कर देना उसके बाद हैं नीचे जो है आप आपना save as drop पे click कर देना उसके बाद सबसे पहले इसको fill कर लेजिए उपर fill करने बाद यहाँ पर जैसे यह post matrix पर click करेंगे इस तरह से आपका हो जाएगा सबसे पहले यहाँ पर जो आप अपना निवास परमान पर यहाँ अपलोड करेंगे इसके बाद जो है नीचे अपना student अपना फोटो अपलोड करेंगे अपने खुझ से अपने खुझ से अपना सब्सक्राइब बताएंगे हां मैं इसका सब्सक्राइब रखता हूं अब नाम से इनेचर करके उसके बाद यहाँ पर से अपर प्रियू एकडमीन मार्क सिर यानि पिछले वाला जो आप मार्क सित यहाँ पर फोर नमर में फिल करेंगे उसके बाद फिर नीचे आएंगे फी रिसिप्ट और करेंट कोड्स यानि आप अपना जो रसी जो है यहाँ पर फिल करेंगे उसके बाद जो है आप यहाँ पर इंकम सार्टिपिकेट जो है नीचे मे इंकम certificate यहाँ पर आपको फिल अपलोड करना है उसके बाद यहाँ पर proof of bank account name यानि student का अपना जो है खाता वो आपको फिल करना है उसके बाद यहाँ पर आप जो है buonafite इन पर बोनafite नहीं हुआ उसको डाउनलोड करने के लिए आप कोả़ यहाँ पर सबसे पहले प्रिंट करेंगे हैं इसको इसको फाइल में सेफ करके प्रिंट और निकालेंगे शेये में आपको अपने कॉले से college से जाके इसका signature करवाके इसको आप लोग भर देंगे उसके बद भरने के बाद आप यहाँ पर सब कुछ upload करने के बाद देखिए upload करने के लिए मैं सबसे पहले बता देता हूँ तो यहाँ पर अगर student photo आप अपना फोटो फिले आ लेंगे अप पर upload पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप उसका Mar करेंगे जो यहां पर आप जिसने भी रखे हैं तो उसको ऊपन करेंगे इसके बाद जो है यहां पर इस तरह ओपन होगा आप अपना फोटो फोटो चूज करने के बाद यहां पर आपको याद रहे यहां पर देख सकते हैं आपका मैक्सिमम साइज दो सो के वी के उपर नहीं होना चाहिए आपको चूज करने के बाद यहां अपलोड पर क्लिक करें अपना पूरा निवास पनोन यहां पर उननलोड पर फोटो से बडख़ए में बना के आपको फिर यहां पलोड कर देना है सब्सक्राइब कर देंगे और आगे बताऊंगा अगर आपको कोई दिक्कत आप मुझे कॉमेंट में पूछ सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को दबाने बिल्कुल भीड़ा बुलें जाओर आपको करें और आपको करें साव में kg करें बताऊंगा दाव भी तक मुझे रखैंक। स